तो है गाई जैसा कि आप में रखो देख रहा है मैं आचुक हो फिर से खंटेट प्लेस में जो कि काफी डरावना है दोस्तों और ये नदी के ही किनारे में ही है तो चलते हैं ऊपर की और अभी ये काफी ऊपर है दोस्तों तो गाइज ये मकडी का जालवाल बहुत सारा है अब ये देख सकते हैं इस पैड़ को काफी डरावना है दोस्तों इस प्लेस में तो गाइज आगे हम लोग जाने वाला है वह जगा काफी डरावनी है तो करीब यहां से सव मीटर ही दूर में है तो चलते हैं यार उपर तो हम लोग पूरा चड़ गाए हुँ तो गाइज यह है इस प्लेस में बता रहा हूं आप लोगों को क्या है इसमें यह पूरा यह खाई टाइप का है लेकिन इसमें घास वाँ सुग गया है और यह नदी है और उसके बीच में यह तापू टाइप का छोटा सा पथर है बड़ा सा मतलब तो इसमें कूद रहों तो गाइज मैं इस साइड आ गया हूँ यह काफी बड़ा पत्थर है और इस साइड साब भी आता है जाने कर आस्ता यहां से है तो दोस्तों यहां पर मैं बता देना चाहता हूं कि इस पत्थर के जश्ट नीचे में ही सांखर वाला भूत रहता है बोलते हैं अब कितना सच अच्छाए वो तो पता नहीं जो भी यहां पर मतलब रात को आते हैं बोलते हैं वह सांकर के द्वारा खीचा जाते हैं वह सांकर अपने आफने उसका पहर को मतलब बान के खीच देता है तो गैस यह है वह प्लेस यह लख भग 20 फुट गहरा माने जाता है दोस्तों यहां इस वीडियो को आप लोगो के ही तो इस साइट को भी देखनों इतना डरावना है उत्र देख सकते हैं आप लो यह है प्लेस को यह देख़ो इसका किनारे और इस साइड भी पेड़ है काफी बड़ा नदी है दोस्तों ये तो अभी उपर आ रहा हूं इस साइड से यार उस साइड से तो नहीं बनेगा तो इधर साफ अगर अभी हो सकता है कि अगर वाला भूत आप लोग सुने थे कि नहीं कमेंड करके जरूर बताने दोस्तों क्योंकि वह पानी में ही रहता है बोलते हैं अक्सर तो पानी में साकर वाला भूत सोच सकते हैं कि वैसे खीत देते हैं करके कह जाए ज़ादा डर लग है दोस्तों यहां पर काफी ज़ादा आवाज आ रही है कईसे जाओ यहां पर तो रास्ता भी नहीं है क्या करूं यहीं से अब बनेगा यार किज यार सक पाएगा न रुखन रुखन थोड़ एक दो तीन